हेलो दोस्तो स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चाइनाल नौलेज लेवर में दोस्तो एक्जाम को लेकर वीडियो यह बहुत ही खास है क्योंकि यहीं प्राश्ण पर एक्छामें पूछे जाते हैं क्योंकि आप जानते हैं दोस्तो अभी SSC रेलवे यह बहुत सारे भ यहीं प्राश्ण पूछे जाते हैं कि चलिए दोस्तों यहां आप देख सकते हैं जो की पहला हमारा सवाल है भारत में फासी का साजा कौन माफ कर सकता है कि जजने अगर फासी का सजा सुना दिया तो उसको माफ कर सकता है आपके पास चार अप्सन है राष्ट पती परधान राष्टपती के पास जो भी साजय हो उससे राष्टपती माफ कर सकता है चलिए दोस्तों अब चलते हम अपने दूसरे नमबर सवाल के तरफ दूसरे नमबर सवाल है भारतिये सम्मिधान में कितने भासाओ को मन्याता प्राप्त हैं इसका चार अपसन है 20 22 25 बारव दोस्तों भारतिये सम्मिधान में कुल 22 भासाओ को मन्याता प्राप्त है कितने भासाओ को मन्याता प्राप्त है 22 बाइस भासा को कितने भासा को दोस्तों 22 बाइस भासा को चलिए दोस्तों अब चलते हम अपने तीसरे नमबर सवाल के तरफ तीसरे नमबर सवाल है हर्याक वंस के रा आपिशन है पठली पुत्र वैसे राजग्री वहरा नसीव तो दोश्तों हर एक वंस multiprijsधानी राजग्री थी कहां में थी दोस्तों राजग्री में हरेक्वंस को कखा streaming कहां थी राजग्री अब चलिए दोस्तो चलते हैं अपने चौथे नमबर कोचन के तरफ चौथे नमबर कोचन है सबसे प्राचीन वेद का क्या नाम है आपके पास चार अपसन है रीग वेद, साम वेद, अथर वेद ये जुर वेद तोस्तो सबसे प्राचीन वेद का नाम रीग वेद है चलिए दोस्तो अब चलते हम अपने पाच्वे नमबर कोचन के तरफ पाच्वे नमबर कोचन है पुरानों की संख्या कितनी होती है पुरानों की संख्या कितनी है या पुरान कितना है तो दोस्तो पुरानों की संख्या 18 है कितना है दोस्तो 18 है पुरानों की संख्या कितनी है दोस्तों 18 है चलिए दोस्तों अब चलते हैं अपने छट्ठे नंबर कोचन के तरफ जो कि हमारा है गुलाम वह अंस के संष्ठापर कौन थे गुलाम वह अंस के संष्ठापर कौन थे आपके पास 4 अपसन है पहला मुहम्मद गौरी दूसरा साजा तीसरा कुटुब चोथा बाबर दोस्तों गुलाम ओंज के साइस्थापक कुतुब दिन एबग थे कौन थे दोस्तों कुतुब दिन एबग कौन कुतुब दिन एबग गुलाम ओंज के साइस्थापक कौन थे इसका इंसर हो जागा दोस्तों कुतुब दिन एबग चलिए दोस्तो अब चलते हैं अपने सात्फवे नंबर सवाल के तरफ सात्वे नंबर सवाल है सबसे पूराना यह सबसे प्राचीन विष्व विध्यले कौन सा है आपके पास चार अप्सन है बिकरमसिला नलांदा तकछिला इसमें से कोई नहीं दोस्तों सबसे प्राचीन विश्व विद्दाले तक्ष सिला है कौन है तोस्तों तक्ष सिला यह बरत्मान में पकिस्तान में भी है दोस्तों लेकिन पहले यह भारत में ही था इसमें परहाने वाले अचारे के नाम था चानाक क्यां क्या था दोस्तों चानाक क्या ये बारबर कोचन पूछा जाता है दोस्तों चानक के कौन सा विश्व विद्धाले में परहाते थे इसका एंसर है दोस्तों तक्छीला चानक के किस विश्व विद्धाले में परहाते थे तक्छीला में चानक के किस विश्व के त्वीचर थे अर्थ सास्त्र उस समय अर्थ सास्त का मतलब होता है राजनी तिक उस समय का अर्थ सास्त का मतलब था राजनी तिक ये करा जा दूसरे राज पर कैसे राज कर सकता है उसी के बारे में उस समय का अर्थ सास्त था तो ये भी कोचल पुछा जाता है कि अर्थ सास्त का लेखा कौन है इसका एंसर कि हो जाएगा दोस्तों चाना क्या चाना क्या कि कर दोस्तों कि चलिया दोस्तों अब चलते हैं अपने आठवे नमब्स कोचन के तरहां है भारत रहतने प्राप्त करने वाले पर्थम गयर भारती यह कौन भारत रृत्र पराप्त करने वाले पर्थम भी देशी कौन थे या पर्थम गहरभारतितीस कौन थे आपके पास चार अप्शन है खान अबदुर घाहर खान इंद्र évंधि-खारक इन इन में से कोई नहीं दोस्तों भारत दोस्तों भारत रातन प्राप्त करणे वाले पर थम गयर भारती है खान अब्दुर्गा फार खान थे कौन थे दोस्तों अब्दुर्गा फार खान यह पाकिस्तानी थे कौन थे दोस्तों यह पाकिस्तानी थे चलिए दोस्तो अब चलते हैं अपने नवे नमर कोचन के नवे नमर कोचन सूरी एक परकार का क्या है ग्रा है तारा है आग का गोला है इन में से कोई नहीं तो दोस्तो सूरी एक परकार का तारा है क्या है दोस्तो तारा है क्या है यह तारा है सूरी एक परकार का क्या है तारा है चलिए दोस्तो अब चलते हम अपने दास्वे नंबर कोचन के तब दास्वे नंबर कोचन असुक के बेटे का क्या नाम था असुक के बेटा का क्या नाम था आपके पास चार अप्षन है सिद्धार्थ राहुल जीवक राजकुमार तो दोस्तों असोक के बेटे का नाम राहुल था क्या था दोस्तों राहुल था असोक के बेटे का क्या नाम था तो राहुल था चलिया दोस्तो, वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा हो, तो यह चैनल को सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें, ऐसे ही वीडियो के लिए हैं में लाइक और सब्सक्राइब करें दोस्तों आप सच बताएगा इसमें से कितने कोचन का एंसर आप जानते थे एक बर कमेंट में बता है दोस्तों आपसे नम नहीं देद है कि आप कितने कोचन का एंसर जानते थे एक बर कमेंट में बता है और प्लीज सस्क्राइब और लाइक करें